फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन जो है ऑटोमेटिक ऑफ हो जाती है, यानी कि जल्दी जल्दी ऑफ हो जाती है फ़ोन की स्क्रीन, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में हम आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, अगर आपके फ़ोन की स्क्रीन जल्दी जल्दी ऑफ हो जाती है तो देखिए सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का ये ऑप्शन टैप करना है। डिस्प्ले पर टैप करेंगे तो इस वाले पेज में ना आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है ऑटो स्क्रीन ऑफ, ठीक है। ऑटो स्क्रीन ऑफ पे टैप करना है तो आपका इस तरीके से पेज आएगा। इसमें देखिए आपका ना कम से कम टाइमिंग पे सिलेक्टेड होगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा टाइमिंग पे सिलेक्टेड कर लेना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए मैं इसे दस, दस मिनट के आगे सिलेक्टेड कर लेता हूँ सर्कल पे, तो 10 मिनट में यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। अब इससे क्या होगा, मेरी स्क्रीन जो है ना 10 मिनट तक चालू रहेगी, ठीक है। जब तक मैं इस पर टच नहीं करूंगा तो 10 मिनट तक चालू रहेगी, ठीक है। और आप इसे 30 मिनट पे भी कर सकते हैं, यानी कि 30 मिनट तक अगर आप अपने फ़ोन की स्क्रीन पर टच नहीं करेंगे तो 30 मिनट तक आपके फ़ोन की स्क्रीन लाइट ऑन रहेगी, ठीक है। सबसे पहला प्रोसेस आपको ये कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर आपका जो है फिर भी आगे कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको अगला काम करना है क्या है, देखिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन में ना ये फाइल का ऐप मिलता है, फाइल का ये ऐप ओपन करना है। इसमें आपको है ना पेज में नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में ना ये एंड्रॉइड सिस्टम ऑप्शन मिलता है, एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। तो आपका इस तरीके से ना एक पेज आएगा। इसमें स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है, स्टोरेज, ठीक है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ना एक काम जरूर करना है कि मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं है ना तो उसे अपडेट कर लेना है फोन का सॉफ्टवेयर को, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते ना, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सबसे ऊपर ये सर्च, सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं जो है रीसेट यहाँ पे लिख देता हूँ। तो देखिए आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा, erase all data factory reset, factory reset का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग पेज में लाएगा, आपको इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन की जो स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑफ हो जाती है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को ना रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपकी ये प्रॉब्लम ना सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।